हेलो गाइस, अंतेवासी के ऑनलाइन पोर्टल पे आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आनंद अपने अंतेवासी के इस ऑनलाइन पोर्टल पे आपके साथ लगातार जो है Geography में UPPSC RO ARO की जो हमारी आगामी परीक्षा है उसमें हम डिस्कशन कर रहे हैं Geography का। और अपने पिछले वीडियो लेक्चर्स में अभी हाल ही में हमने अपना इंडियन माउंटेन सिस्टम फिनिश किया है और आज जो नया टॉपिक मैं आपके सामने लेकर आया हूँ वो है ड्रेनेज पैटर्न ऑफ इंडिया, यानी भारत की नदियाँ और अपवाह तंत्र। भारत की नदियाँ एवं अपवाह तंत्र पीएससी RO ARO का परीक्षा हो, रेलवे का परीक्षा हो, आपके यूपी ट्रिपल एससी की परीक्षा हो या यूपीएससी की परीक्षा हो, इन सभी एग्जाम कमीशंस का ये फेवरेट सब्जेक्ट है कि भारत में कौन सी नदी है, कहाँ निकलती है, कौन सी किसकी सहायक नदी है और ऐसे ही संबंधित प्रश्न। अभी हाल ही में जो 2023 की पीसीएस की प्रीलिम्स की परीक्षा आयोजित हुई है उसमें नदी से हमने चार सवाल आते देखे और ये इस सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस को समझाता है। तो नदियों पर मैं कोई वीडियो लेक्चर शुरू करूं इसके पहले, जैसा कि हमारा काम करने का तरीका है कि हम किसी भी सब्जेक्ट को ऊपर ऊपर कवर नहीं कर रहे हैं, हम उसको थॉरली कवर करते चल रहे हैं ताकि अगर सवालों का स्तर कठिन हो तो भी आप सहज रहें और सवालों का स्तर यदि सरल हो तब तो आपको कोई चुनौती पेश ही ना हो। क्लियर? तो नदी क्या होती है, ये मेरा सबसे पहला और सबसे सिंपल सा सवाल आपसे होगा और मैं चाहता हूं कि वीडियो को यहीं पर पॉज करके आप अपने मन में दोहराएं कि नदी क्या होती है। आप अपने मन को समझाएं कि नदी क्या होती है, या कोई बच्चा आपके पास चलकर आए और पूछे कि भैया नदी क्या होती है तो आप उसको क्या बताएंगे, किन शब्दों का प्रयोग करेंगे, है कि नहीं? कभी ना कभी लगता है कि जो सिंपल सी चीज़ हमें आसपास दिखाई दे रही है उसको अगर सधे हुए सहज शब्दों में बताना पड़े तो हम एक मुश्किल महसूस करते हैं। अगर यही सवाल आपको किसी और जगह पर किया गया होता, कोई मित्र यार आपके पूछते नदी क्या है, तो हो सकता है कि उसको पाँच मिनट के भीतर आप नदी पे पीएचडी करवा चुके होते। बट अगर किसी कमीशन के सामने, किसी साक्षात्कार बोर्ड के सामने अगर आपसे पूछ दिया गया नदी क्या है, तो जब तक आप उसको सधे हुए शब्दों में नहीं बताएंगे उत्तर पूर्ण नहीं माना जाएगा। बहुत समय नहीं लेता हूँ। नदी समझाने से पहले मैं आपको, या भारत के अपवाह तंत्र को समझाने से पहले मैं बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट्स पे आपके डिस्कशन करूंगा कि नदी क्या होती है, उसका मुहाना क्या होता है, उसका उद्गम क्या होता है, उसका बायां तट कैसे डिसाइड करते हैं, उसका दायां तट कैसे डिसाइड करते हैं और नदी बेसिन क्या होता है, क्योंकि इन पर सवाल बनते हैं। क्लियर? जैसे मैंने एक सिंपल सा सरल सा शब्द लिखा रिवर, मैंने एक सरल सा शब्द लिखा कि रिवर, आपने उसको हिंदी में बोल दिया कि भाई वो नदी है। तो किस एक वाटर बॉडी को हम नदी बोलेंगे, किस एक वाटर बॉडी को हम नदी बोलेंगे, ये सबसे पहला और बेसिक सवाल है। नदी एक ऐसा जल निकाय है River is a kind of water body which follows the slope and it has an origin point and a finishing point called mouth. Hindi में भी झोंकता हूं इसको। नदी एक ऐसा जल निकाय है जो कि किसी न किसी ढाल की तरफ प्रवाहित होती है। इसका एक उद्गम क्षेत्र होता है जहां से ये निकलती है, उसे उसका उद्गम बोलते हैं। इसका एक अंत क्षेत्र होता है जहां पर नदी की यात्रा समाप्त हो जाती है, उसे उसका मुहाना कहते हैं। ठीक है, तो नदी एक कैसा वाटर बॉडी आपको दिखाई पड़ा? एक मूविंग वाटर बॉडी है। नदी एक कैसी वाटर बॉडी है? एक मूविंग वाटर बॉडी है जिसे हम नदी कह देते हैं। अगर यही जल का निकाय रुका हुआ हो और छोटा हो तो तालाब, आकार में बड़ा हो तो झील, बहुत बड़ा हो तो महासागर। तो सभी जल निकाय हैं, बट सबका संरचना और सबका जो टाइप है वो डिफरेंट है। जैसे नदी एक मूविंग वाटर बॉडी है। अब मैंने आपसे बताया कि नदी में क्या-क्या होता है, देख लेते हैं बेसिक। जैसे नदी का मान लेते हैं कोई ना कोई एक उद्गम पॉइंट होता है जहां से नदी की यात्रा शुरू होती है। तो नदी की यात्रा जहां से शुरू होती है उसे हम उसका ओरिजिन बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? वो नदी का ओरिजिन पॉइंट है। हिंदी में हम इसे बोल देते हैं कि वो नदी का उद्गम स्थल है। ठीक, नदी हमेशा क्या फॉलो करती है? लगभग लगभग एक स्लोप फॉलो करती है, एक ढाल फॉलो करती है, क्योंकि यदि ढाल ना हो तो क्या नदी में गति आएगी? नहीं आएगी। नदी के मूविंग वाटर बॉडी होने के या मूविंग ऑब्जेक्ट होने के कारण ही क्या है? ढाल। ठीक, अब नदी अपना प्रवाह क्षेत्र तय करते हुए कहीं ना कहीं किसी न किसी एक बिंदु पर जाकर समाप्त हो जाती है। ये उसका एंड पॉइंट है। ये कोई दूसरी नदी भी हो सकती है जिसमें जाकर मिल जाए, ये कोई महासागर भी हो सकता है, और ये कोई इनलैंड एरिया यानी कोई एक स्थल भी हो सकता है जहां पर नदी की यात्रा समाप्त हो जाती है। बट वह बिंदु जो नदी का समाप्ति बिंदु होता है उसे क्या कहा जाता है? नदी का वह समाप्ति बिंदु कहलाता है इसका माउथ। क्या कहलाता है? माउथ। और इसे हम हिंदी में कह देते हैं मुहाना। क्या कह देते हैं? मुहाना। तो नदी क्या होती है, बात समझ में आई? नदी का ओरिजिन क्या होता है समझ में आया, उद्गम। नदी का माउथ यानी मुहाना क्या होता है, ये बात समझ में आई? ठीक। अब पीएससी आरओ आरओ की परीक्षा में एक सवाल जो बार-बार पूछा जाता है, जैसे कभी-कभी नदियां और कभी-कभी शहर पूछ लेते हैं कि ये पर्टिकुलर शहर नदी के किस तट पर है, बाएं तट पर या दाएं तट पर। या पूछ लेते हैं कि नदी की जो सहायक नदी है वो उसको उस नदी के बाएं तट से जोड़ती है आकर या दाएं तट से जोड़ती है। तो नदी के बाएं और दाएं तट को कैसे तय किया जाता है? बहुत सिंपल सी बात है, आप अपना चेहरा नदी की धारा की दिशा में लेकर खड़े हो जाइए।
ठीक है, जैसे मैं कैमरे के सामने पर हूं, ठीक। अब यदि मान लीजिए कि कोई जलस्रोत मेरे से आप तक जा रहा है, मेरे से आप तक, ठीक है, तो ये मेरा राइट हैंड है। उस जलस्रोत के दाईं तरफ जहां मेरा दायां हाथ है वो नदी का दायां तट हो गया, जो नदी के बाईं तरफ है वो नदी का बायां तट हो गया। क्लियर? इसे आप अपनी तरह से भी देख सकते हैं कि यदि कोई जलस्रोत आपकी तरफ से मेरी तरफ चल के आ रहा हो तो आपके राइट हैंड साइड नदी का राइट बैंक होगा और आपके लेफ्ट हैंड साइड आपका नदी का लेफ्ट एंड होगा। ठीक है, क्लियर? तो नदी का बायां तट, अब जैसे ये नदी है, ये किसी पॉइंट एक्स से शुरू हुई और किसी पॉइंट वाई पर खत्म हुई, तो इस नदी की धारा की दिशा क्या है? इस तरफ है। तो नदी का बायां तट कहां होगा? ऊपर की तरफ। ये इस नदी का बायां तट हो जाएगा, ठीक। और अपोजिट है तो ये नदी का दायां तट हो जाएगा। क्लियर? ये सिर्फ बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं, बट अक्सर आप कंसेप्ट के अभाव में गलत कर देते हैं या डायरेक्शन के अभाव में गलत कर देते हैं कि नदी के बाएं और दाएं तट को हम कैसे डिसाइड करें। क्लियर? अपनी अगली स्लाइड में हम देखेंगे कि नदियां कितने प्रकार की होती हैं। अगर ये परीक्षा लेखपाल की होती तो बेशक हम चर्चा शुरू कर चुके होते कि इंडस रिवर की सहायक कौन सी नदियां हैं, बट चूंकि पीएससी आरओआर की परीक्षा है इसलिए हम कंटेंट के क्वालिटी से कोई समझौता नहीं करेंगे और आपको बेसिक ज़रूर बताएंगे, क्योंकि हल्के फुल्के प्रश्न आ गए, रिपीटेड प्रश्न आ गए तब तो ठीक है, बट आयोग ने अगर थोड़ा सा ईमानदारी दिखा दी पेपर बनाने में तो वो आपको समस्या बन जाएगा। अब क्या जानना कठिन है या पढ़ाना कठिन, दोनों ही बातें सरल हैं, बस थोड़ा सा समय ज़्यादा जाएगा। ठीक, जब हम टाइप ऑफ रिवर्स की बात करते हैं तो उसको उसके हम प्रवाह के आधार पर देखते हैं। किसके आधार पर? प्रवाह यानी बहाव के आधार पर। प्रवाह के आधार पर नदियां दो तरह की होती हैं, डिस्कॉर्डेंट और दूसरी तरह की नदी होती है कॉनकॉर्डेंट, है ना। डिस्कॉर्डेंट नदियां कैसी होती हैं? डिस्कॉर्डेंट नदियों के पहले दो टाइप होते हैं, उनको हम समझ लेते हैं। सुपर इंपोज्ड यानी अध्यारोपित, और डिस्कॉर्डेंट का जो दूसरा टाइप होता है वो होता है एंटीसीडेंट। कैसा? एंटीसीडेंट। इसको हिंदी में कहा जाता है पूर्ववर्ती। क्या कहा जाता है? पूर्ववर्ती। और ये क्या हो गया? सुपर इंपोज्ड। कॉनकॉर्डेंट रिवर में हम देखते हैं कितनी नदियां आती हैं। सीक्वेंट यानी अनुवर्ती नदी, सबसीक्वेंट यानी सहानुवर्ती नदी, एसीक्वेंट यानी इसका क्या बोलेंगे, प्रत्यानुवर्ती, प्रत्यानुवर्ती। और चौथा निकल के आ जाता है नियोसीक्वेंट, इसे हम हिंदी में कह देते हैं नवानुवर्ती। जो भी छात्र हैं, इतना मैं कह सकता हूं दावे के साथ कि बहुत सारे ऐसे छात्र जो मेरे साथ जुड़े हैं उनके लिए ये हिंदी के शब्द हों या इंग्लिश के शब्द हों, दोनों ही नए हैं, है ना। क्योंकि नदियों के टाइप, हमने नदियों को बेहतर तो देखा है, बट नदियों के भी कई टाइप होते हैं, ये हमारे लिए एक नई चीज़ हो जाती है। ये जितने भी शब्द मैंने चार जो कॉन्कॉर्डेंट तरह की नदियां बताई हैं और जो दो डिस्कॉर्डेंट तरह की नदियां बताई हैं, ये समझना बिल्कुल आपके चुटकी बजाने जितना सरल है, ठीक। ये सुनने में या दिखने में कठिन लग रहा है कि भाई नदियों के भी इतने टाइप होते हैं, वो सब भी हमें पढ़ना पड़ेगा क्या? बिल्कुल पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पीएससीएस कमीशन से होने वाली परीक्षा है ये, ठीक है। और कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। जब कंपटीशन बहुत ज़्यादा है तो क्या करेगा, सवाल तो नदियों से ही पूछेगा, बट सवालों के स्तर को बढ़ा देगा। क्लियर? अब हम ये देख लेते हैं कि भाई साहब ये जो टाइप ऑफ रिवर्स हैं, इसका एक आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कितनी तरह की नदियां हैं। इनमें से सबसे पहले हम समझने चलते हैं डिस्कॉर्डेंट तरह की नदियां। किस तरह की नदियां? डिस्कॉर्डेंट तरह की नदियां। तो हम देख लेते हैं नदी का जो पहला टाइप निकल के आता है डिस्कॉर्डेंट रिवर्स, डिस्कॉर्डेंट रिवर्स। और इनमें से हमने दो तरह की नदियां देखी, कौन सी? पहली देखी एंटीसीडेंट और दूसरी हमने देखी सुपर इंपोज्ड। कौन सी? सुपर इंपोज्ड। इसे हमने बोल दिया था अध्यारोपित। क्या बोल दिया गया? अध्यारोपित। और इसे हमने बोल दिया था पूर्ववर्ती। क्या बोल दिया था? पूर्ववर्ती। अब ध्यान से देखते हैं भाई ये नदियां क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि डिस्कॉर्डेंट नदियां कौन सी होती हैं। नदी सबके सब ही ढाल पे बह रही हैं, बट कुछ नदियां ढाल को मानती हैं और कुछ नदियां ढाल की बजाय अपना प्रवाह मार्ग खुद तय करती हैं। तो वे नदियां जो कि क्षेत्रीय ढाल को फॉलो करने की बजाय, वे नदियां जो कि क्षेत्रीय ढाल को फॉलो करने की बजाय अपने प्रवाह मार्ग का निर्माण स्वयं करती हैं, ऐसी नदियां कहलाती हैं आपके डिस्कॉर्डेंट रिवर्स। ठीक है, यानी इन पर, डिस्कॉर्डेंट रिवर्स पर लोकल टोपोलॉजी यानी वहां की क्षेत्रीय संरचना कैसी है इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। डिस्कॉर्डेंट्स रिवर पर जो स्लोप है उसका भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो ये थोड़ी जिद्दी किस्म की नदियां होती हैं, ये थोड़ा जिद्दी प्रकार की नदियां होती हैं जहां पर आपको किसी भी प्रकार का लोकल टोपोलॉजी यानी उस क्षेत्रीय संरचना या लोकल स्लोप, क्षेत्रीय जो है ढाल, उसका कोई प्रभाव आप नहीं देखते हैं। क्लियर? अब इसके दो पैटर्न निकल के आते हैं। देखिए ये मिट ही गया, ठीक है। पूर्ववर्ती नदियों को मैं उदाहरण के थ्रू समझाऊंगा आपसे कि उदाहरण के क्या है इसके। जैसे पूर्ववर्ती नदियां, ये वे नदियां हैं जो अपने शुरुआती प्रवाह मार्ग को ही फॉलो करती आ रही हैं। ये वे नदियां हैं जो अपने शुरुआती प्रवाह मार्ग को ही फॉलो करती आ रही हैं और इनके मार्ग में कभी भी कोई अवरोध आया हो तो मार्ग परिवर्तन नहीं किया है इन नदियों ने। अभी अपने पाथवे को इन्होंने, इन नदियों ने कभी भी चेंज नहीं किया है। डजेंट मैटर वहां पे कोई माउंटेन भी निकला है, ठीक। तो ये सबसे जिद्दी किस्म की नदियां होती हैं जिन्हें आप क्या बोल देते हैं, एंटीसीडेंट या पूर्ववर्ती नदियां। मैं तीन नदियों के एग्जांपल देता हूं जो भारत में एंटीसीडेंट रिवर्स के बहुत सटीक उदाहरण हैं। सबसे पहली नदी है इंडस यानी सिंध नदी। सिंध नदी उस क्षेत्र में, जिस हिमालयी क्षेत्र में आप उसको प्रवाहित होते देख रहे हैं, सिंध नदी उस क्षेत्र में तब से प्रवाहित हो रही है जब से हिमालय का निर्माण नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, हिमालय का निर्माण होता है, ठीक है। और जब हिमालय का निर्माण होता है तो ट्रांस हिमालयन रेंजेस और हिमालयन रेंजेस का क्या होता है, अपलिफ्टमेंट होता है। तो उस अपलिफ्टमेंट पे गौर किया जाए तो इंडस नदी का मार्ग परिवर्तित हो जाना चाहिए था, बट इंडस नदी ने अपना मार्ग परिवर्तित नहीं किया। उसका कारण क्या था? उसका कारण यह था कि जिस गति से इन पहाड़ों में या इस माउंटेन की अपलिफ्टमेंट हो रही थी, उससे ज्यादा गति से नदी क्या कर रही थी, उस सरफेस का इरोडेशन कर रही थी। आ रही बात समझ में? तो ऐसे में क्या होता है, ये एक फिगर के थ्रू अगर मैं समझा दूंगा तो आपको बात ज्यादा समझ में आएगी। ध्यान से देखिए। बाई चांस मान लेते हैं सिंध का प्रवाह मार्ग कुछ ऐसा है और सिंध के सामने एक माउंटेन आ गया। तो इंडस ने क्या किया कि बकायदा इस माउंट, देखिए माउंटेन जितना धीरे धीरे गति से ऊपर उठ रहा है उससे ज्यादा गति से ये सिंध नदी क्या करेगी, इस पूरे क्षेत्र को काटेगी। तो ऐसे में जो भविष्य की संरचना बनेगी वो कुछ ऐसी बनेगी कि आसपास के क्षेत्र तो ऊंचे उठ जाएंगे लेकिन सिंध अपने उसी प्रवाह क्षेत्र से बहती रहेगी। तो आपने क्या देखा कि नदी ने वहां की लोकल टोपोलॉजी और लोकल स्लोप को भी हरा दिया।
तो ऐसी नदियां क्या कहलाई? एंटीसीडेंट नदियां। और इसके उदाहरण भारत में तीन मैंने बताए, कौन से? इंडस, सतलज और ब्रह्मपुत्र। सतलज वहीं से बह रही है जहां से वो हिमालय बनने के पहले बहती थी। और सतलज की खास बात बताऊं आपको, सतलज भारत की एकमात्र ऐसी नदी है जिसने तीनों हिमालयन रेंजेस को काटा है, जो कि उसके एंटीसीडेंट होने का सबसे बेहतरीन उदाहरण है। हिमालय बाद में फॉर्म होता है और एंटीसीडेंट रिवर्स वहां पहले से ही बह रही होती हैं। आ रही बात समझ में? अब हिमालय फॉर्म हुआ तो एंटीसीडेंट रिवर्स यानी सतलज ने क्या किया, पहले हिमालय को काटा, फिर कौन सी रेंज बनी? मिड हिमालय, मिड हिमालय को भी काटा, फिर कौन सी रेंज बनी? शिवालिक, इसने शिवालिक को भी काटा। तो एंटीसीडेंट नदियां जो डिस्कॉर्डेंट की उदाहरण है, डिस्कॉर्डेंट नदियां कौन सी होती हैं? जो कि किसी भी तरह के लोकल स्लोप को, लोकल टोपोलॉजी का मतलब नहीं होता, वो अपने प्रवाह मार्ग खुद तय करती है। उनमें एंटीसीडेंट ऐसी जिद्दी तरह की नदियां होती हैं जो कि गहराई से काटने के लिए जानी जाती है। कैसा? गहराई से काटने के लिए जानी जाती है। जबकि यही आपके एंटीसीडेंट रिवर का, या ये कह सकता हूं कि आपके डिस्कॉर्डेंट रिवर का जो ये दूसरा सिस्टम है, ये आपको देखने को मिल रहा है सुपर इंपोज्ड। सुपर इंपोज्ड भी कभी भी अपना मार्ग परिवर्तित नहीं करती, ये भी लोकल ढाल को नहीं मानते, बट एंटीसीडेंट रिवर की तरह ये कोई गहरा कटाव नहीं करती हैं। क्या करती हैं? गहरा कटाव नहीं करती। ठीक, वहीं पर आपके एंटीसीडेंट रिवर्स क्या करती हैं, इनको आपने क्या देखा कि ये लोकल स्लोप को फॉलो करती हैं क्या? क्या ये लोकल स्लोप को फॉलो करती हैं? नहीं। क्या ये अपना पाथ कभी भी चेंज करती हैं? नहीं। बट ये आपके सुपर इंपोज से किस मामले में अलग हो जाती हैं कि ये डीप क्या करती हैं, गॉर्जेस का निर्माण करती हैं, विशाल गहरे खड्ड का निर्माण करती हैं। जैसे सिंध हो गई, सतलज हो गई, ब्रह्मपुत्र हो गई, ये सब बड़े डीप गॉर्जेस का निर्माण करती हैं। आ रही बात समझ में? क्लियर? तो आपने डिस्कॉर्डेंट नदियों को बहुत सरलता से समझ लिया होगा कि डिस्कॉर्डेंट नदियां जो अपने लोकल पाथ और अपने लोकल स्लोप से उनको कोई मतलब नहीं होता, वो अपनी राह खुद तय करती हैं, यानी जिद्दी किस्म की नदियां होती हैं। उसके भी दो पैटर्न हैं, जो गहरी कटान करती हैं वो सुपर इंपोज्ड, जो गहरी कटान नहीं करती हैं वो आपके जो गहरी कटान करती हैं वो आपके एंटीसीडेंट, और जो गहरी कटान नहीं करती हैं वो कैसी, सुपर इंपोज। अब अगर मुझे बताना पड़े कि भारत में सुपर इंपोज नदियों का एग्जाम्पल क्या है, तो भारत में सुपर इंपोज नदियों का एग्जाम्पल निकल के आता है छोटा नागपुर पठार की नदियां। छोटा नागपुर के पठार की नदियों को जब आप देखेंगे तो उन्होंने पठारों को बहुत गहराई से नहीं काटा है, बट इतना सफिशिएंट काट दिया है कि वो अपने प्रवाह मार्ग में कोई परिवर्तन ना करें। चलिए डिस्कॉर्डेंट रिवर सेक्शन को समझने के बाद अब हम चलते हैं अपने अगले रिवर सेक्शन की तरफ, और वो है कॉन्कॉर्डेंट रिवर सेक्शन। चलिए भाई, तो डिस्कॉर्डेंट रिवर समझने से समझकर फिर अब हम चलते हैं जल्दी से अपने कॉन्कॉर्डेंट रिवर सिस्टम की तरफ। और डिस्कॉर्डेंट में जो भी लक्षण आपने सुने उसके ठीक अपोजिट है आपकी कॉन्कॉर्डेंट नदियां। डिस्कॉर्डेंट में भाई आपने सुना था कि कोई प्रवाह मार्ग या ढाल को फॉलो करती हैं, नहीं करती हैं, तो ये करती हैं क्या? जी बिल्कुल, ठीक है। ये आपके लोकल टोपोलॉजी से मतलब नहीं रखती हैं। कौन सी? डिस्कॉर्डेंट। तो ये क्या करेंगी? लोकल टोपोलॉजी से मतलब रखेंगी, ठीक है, क्लियर। तो कॉनकॉर्डेंट नदियां बड़ी सीधी हस्बैंड टाइप की नदियां होती हैं कि भाई ढाल को भी फॉलो करेंगी, लोकल ज्योग्राफी से भी उनको मतलब होगा, और जिस प्रकार की वहां की संरचना होगी उसी प्रकार का उनका प्रवाह मार्ग होगा। क्लियर है। अब कॉनकॉर्डेंट में कौन कौन सी नदी आप देख रहे हो? सीक्वेंट यानी अनुवर्ती, सबसीक्वेंट यानी सहानुवर्ती, एसीक्वेंट यानी प्रत्यानुवर्ती, और नियो सीक्वेंट मतलब नवानुवर्ती। एक मैप में मैं आपको ये सारी सारी नदियां समझा दूंगा और देख लेते हैं कि भाई कॉनकॉर्डेंट नदियों का मैप किस तरह से एक मैप में आप हम इसको बताया जा सकता है। उसके लिए आप पहले स्लोप को समझ लो। स्लोप दो तरह का आएगा। स्लोप का सिंपल सा अर्थ क्या होता है? ढाल। और ये दो तरह का होगा। एक होगा रीजनल स्लोप यानी क्षेत्रीय ढाल, ये विशाल क्षेत्र की बात करेगा। एक होगा लोकल स्लोप, ये स्थानीय क्षेत्र की बात करेगा। क्लियर? अगर मुझे रीजनल स्लोप बताना पड़े तो जैसे बाई चांस आप कल्पना करो कि ये मेरा हाथ है और ये अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र है। क्लियर? तो भारत को अगर हम ऐसा हॉरिजॉन्टल रख दें तो आपको देखने को मिलेगा कि भारत का ये जो दक्षिण क्षेत्र है उसका झुकाव जो है वो आपके बंगाल की खाड़ी की तरफ अधिक है। और इस बात का सबसे बड़ा सबूत यह है कि भारत की जो महत्वपूर्ण और मैक्सिमम नदियां हैं वो बंगाल की खाड़ी की तरफ गिरती हैं जाकर। तो ये आपके एक विशाल क्षेत्र की ढाल है। तो ये कैसी ढाल कहलाएगी? रीजनल स्लोप। जबकि भारत में विंध्य और सतपुड़ा के बीच भी एक नदी बहती है जिसे हम बोलते हैं नर्मदा। नर्मदा भारत की सभी नदियों को अभी जैसा मैंने बताया कि आप देखोगे वो गिरती हैं पश्चिम से पूर्व की तरफ, क्योंकि बंगाली खाड़ी भारत के पूर्व में स्थित है। जबकि नर्मदा जो है वो गिरती है पूरब से निकलकर, आपके अमरकंटक के पठार से निकलकर पश्चिम की तरफ अरेबियन सी में। ऐसा क्यों? क्योंकि ढाल भले ही यहां पर, अब जैसे इस एक फिगर के थ्रू मैं आपको समझा दूंगा, देखिए ध्यान से। बाई चांस मान लेते हैं ये ढाल है, इस ढाल में कोई एक नदी बही चली जा रही होती है, ये एक विशाल ढाल हो गई। इसी ढाल में मान लेते हैं कोई छोटा सा क्षेत्र ऐसा हो जिसकी संरचना कुछ इस प्रकार की हो, तो ऐसे में क्या होगा कि उस नदी का ओरिजिन अगर पश्चिमी तरफ है तो ये पूरा का पूरा इलाके का ढाल आपके इस डायरेक्शन में जाते हुए भी जो लोकल स्लोप की नदी है उसका ढाल इस ओरिजिनल स्लोप के अपोजिट ही जाएगा। क्लियर? तो दो तरह की ढाल होती है, लोकल स्लोप, ओरिजिनल स्लोप, और लोकल स्लोप ओरिजिनल स्लोप से डिफर कर सकती है क्योंकि ये एक छोटे क्षेत्र की ढाल को प्रदर्शित करती है। ठीक है, अब उस ढाल के अकॉर्डिंग ही इन नदियों को अनुवर्ती नदी, अनुवर्ती शब्द का मतलब है जो किसी न किसी एक क्रम को फॉलो करे, जो किसी न किसी एक डायरेक्शन को फॉलो करे। अब डायरेक्शन को यहां पर हम सीधा सीधा बोल सकते हैं कि किसी न किसी एक ढाल को फॉलो करें। ठीक है, तो देखते हैं भाई कि आपके ये जो क्रमानुवर्ती नदियां हैं, यानी जो आपके कॉनकॉर्डेंट नदियां हैं, इनको हम किन किन तरह से जान सकते हैं। जैसे सबसे पहला हमारा एक था सीक्वेंट रिवर। सबसे पहला एग्जांपल क्या था? सीक्वेंट नदियां यानी अनुवर्ती नदी। कौन सी नदी? अनुवर्ती नदी। अनुवर्ती नदी ढाल की तरफ बहती है। तो भाई नदी जो आपके रीजनल ढाल की तरफ बही चली जा रही हो उसे हमने क्या कह दिया? अनुवर्ती नदी। ठीक, इसके बाद हमने एक दूसरी नदी देखी थी, वो थी सबसीक्वेंट। क्या देखी थी? सबसीक्वेंट। इसको हमने हिंदी में क्या बोला था? ये थी सहानुवर्ती। इसमें दो शब्द हैं, सह और अनुवर्ती। अनुवर्ती यानी उसी तरफ जिस तरफ अनुवर्ती नदी जाती है, जिस तरफ ढाल जाती है, और सह का मतलब ये उसकी सहायक हो जाती है। अब ध्यान से देखिए, जैसे कोई नदी आके मिल जाए इस तरह से, तो आप क्या देख रहे हैं कि इस नदी का डायरेक्शन भी आपके ढाल की तरफ है, बट इस नदी का जो एक एंगल है वो आपके अनुवर्ती नदी की तरफ नहीं है, यानी ये इसकी सहायक नदी है और इसका जल भी उसी नदी की तरफ जा रहा है जिस तरफ जा रही है ये सीक्वेंट रिवर। यानी आपके सीक्वेंट रिवर की सहायक नदी आपके क्या कहलाएगी? सबसीक्वेंट। जैसे अगर हम सीक्वेंट नदी का एग्जांपल लें तो इसका सबसे बड़ा एग्जांपल ले सकते हैं गंगा नदी। गंगा आपके उत्तराखंड से, उत्तर प्रदेश से, बिहार से, थोड़ा बहुत क्षेत्र झारखंड से होते हुए पश्चिम बंगाल जाती है। और पश्चिम बंगाल जब वो जाती है तो आप क्या देखते हैं कि गंगा को उसके बाएं और दाएं तट से, बेसिकली जो उसके बाएं तट से बहुत सारी नदियां कुछ इस एक आकार में आके जुड़ती हैं। तो ये सारी सारी नदियां, गंगा मुख्य सहायक नदी ये हो गई सीक्वेंट रिवर, और गंगा की सारी सारी सहायक नदियां ये हो गई सबसीक्वेंट। अब ऐसी नदी जो आपके ओरिजिनल स्लोप के विपरीत जाए, जो ऐसी नदी जो आपके ओरिजिनल स्लोप के विपरीत जाए, वही क्या कहलाएगी? एसीक्वेंट। क्या कहलाएगी? एसीक्वेंट। इसका सिंपल सा अर्थ जरा आप समझिए, यह कहला रही है प्रत्यानुवर्ती, यानी अनुवर्ती के ठीक अपोजिट, है ना, कि जो ओरिजिनल स्लोप है उसके ठीक अपोजिट। जैसे मैंने आपको बताया था कि भारत में जो भारत का ओरिजिनल स्लोप है, जो रीजनल स्लोप है, वो आपके पश्चिम से पूर्व की तरफ है।
यानी सारी सारी नदियां कहां गिरती हैं? पूर्व की तरफ। इसके बावजूद नर्मदा जो है वो आपके अमरकंटक के पठार से निकलकर, यानी पूर्व के क्षेत्र से निकलकर पश्चिम की तरफ जाती है, अरब सागर की तरफ जाती है। और कारण मैंने क्या बताया कि जो विंध्य और सतपुड़ा के बीच जो एक स्लोप क्रिएट हुआ है वो उसे पश्चिम की तरफ ले जाता है। तो ये हो गई ए सीक्वेंट रिवर। अब सवाल आता है तीसरा, neo sequent river. Neo sequent यानी नवानुवर्ती, यानी सिंपल सी बात है, ये वे नदियां होती हैं जो बहती हैं आपके ढाल की तरफ ही, लेकिन उनका मार्ग अभी भी निर्मित हो रहा है। जैसे बिहार की कोसी नदी लगातार मार्ग परिवर्तित करती रहती है और अभी भी उसका पाथवे अभी डिसाइड नहीं है। और वे नदियां जो लगातार अपने नए मार्गों का निर्माण करती हुई अनुवर्ती ढालों का अनुपालन करती हैं, उन्हें हम क्या कह सकते हैं? Neo sequent river. तो अब आप मेरे समझ गए मेरे साथियों कि सिर्फ नदियों के कितने टाइप होते हैं प्रवाह के आधार पर। इसे तेजी से रिवीजन कर लें। नदियों के हमने दो टाइप देखे थे, कौन से? कॉन्कॉर्डेंट और डिस्कॉर्डेंट। डिस्कॉर्डेंट मतलब अक्रमानुवर्ती, यानी वो किसी क्रम का फॉलो नहीं करती। कॉन्कॉर्डेंट यानी क्रमानुवर्ती नदी, यानी ये किसी क्रम का फॉलो करती है। डिस्कॉर्डेंट में दो टाइप, एंटीसीडेंट और सुपर इंपोज्ड। दोनों की ही खासियत क्या कि दोनों ही नदियां अपने इनिशियल पाथ को फॉलो करती हैं, दोनों ही नदियां किसी भी सामने की ढाल से उनको कोई मतलब नहीं होता, वे अपने पुराने मार्ग पर ही चलती हैं। बट दोनों में जो फर्क बात निकल के आती है वो ये कि जो एंटीसीडेंट नदियां होती हैं ये काफी गहरे गड्ढों का निर्माण करती हैं और सुपर इंपोज नदियां गहरी कटान नहीं करती। बट दोनों ही जिद्दी तरह की नदियां जिन पर लोकल या ओरिजिनल स्लोप का कोई फर्क नहीं पड़ता, ये अपने रास्ते खुद तय करती हैं। तो आपके एंटीसीडेंट का एग्जाम्पल मैंने क्या बताया था? इंडस, सतलज और ब्रह्मपुत्र। और आपके जो है सुपर इंपोज का मैंने एग्जाम्पल क्या बताया था? छोटा नागपुर पठार की नदियां। ठीक है, इसके बाद मैंने कौन समझ समझाई आपको? ये कॉन्कॉर्डेंट। तो नदियों का टाइप हम क्लियर कर चुके हैं। अब हम सीधा सीधा चलते हैं कि भाई भारत में जो नदियां हम पढ़ेंगे उनको किस तरह से विभाजित किया गया, क्योंकि किसी भी नदी को उठा के नहीं पढ़ना है हमें। हमें पहले समझना है भारत में नदियों के पैटर्न को, भारत में नदियों के सीक्वेंस को, कि किस किस अलग अलग वर्ग के तहत हमें नदियों का अध्ययन करना है। तो भारत में नदियों का अध्ययन करने के लिए हम सिंपल सा एक भारत का नक्शा खींच लेते हैं और अब हम इसमें देखते हैं कि भाई भारत में जो नदी तंत्र है उसको हमने कितने भागों में बांटा। भारत में रिवर्स के चैप्टर को बेसिकली हमने दो पार्ट में बांटा है। पहला चैप्टर निकल के आता है हिमालयन रिवर्स, यानी हिमालयी नदियां, और दूसरे चैप्टर में हम पढ़ते हैं पेनिनसुलर रिवर्स। कौन सा? पेनिनसुलर रिवर्स यानी प्रायद्वीपीय नदियां। इन्हें हम क्या बोलेंगे? हिमालयी नदियां और इन्हें हम बोलेंगे प्रायद्वीपीय नदियां। चूंकि इन दोनों नदियों के प्रवाह में, इन दोनों नदियों के चरित्र में फर्क है, इसलिए हमने इस तरह का विभाजन किया है। सबसे पहले समझ लेते हैं हिमालयन रिवर्स में हम किन नदियों का अध्ययन करेंगे। हिमालयन रिवर्स में हम अध्ययन करेंगे सिंध नदी का, यानी इंडस। हिमालयन रिवर्स में हम अध्ययन करेंगे ब्रह्मपुत्र नदी का, ब्रह्मपुत्र का, और हिमालयन रिवर्स में हम अध्ययन करेंगे गंगा नदी का। किसका? गंगा नदी का। ये मुख्य तीन नदियां होंगी और बाकी इनकी सहायक नदियां होंगी। ठीक है, कारण क्या है? क्योंकि इनमें से लगभग सभी की सभी नदियां आपके हिमालयी या ट्रांस हिमालयी क्षेत्र से होकर गुजरती हैं। दैट इज वाई मैंने इसको बोला है हिमालयन रिवर्स। क्लियर? इसके बाद आपके लगभग सारी की सारी नदियां आ जाती हैं पेनिनसुलर रिवर्स में। अगर हम बात करते हैं अरावली के आसपास की नदियां, जो अरावली से सीधा सीधा खंभात की खाड़ी में गिरती दिखाई पड़ेंगी। फिर हम बात कर लेंगे नर्मदा की, फिर हम बात कर लेंगे नर्मदा स्टैंड्स फॉर एन, फिर इसके बाद हम बात कर लेंगे ताप्ती की। ठीक है, ये आपके पेनिनसुलर रिवर्स की कुछ इनिशियल नदियां हो जाएंगी। क्लियर? अब पेनिनसुलर नदियों को भी दो भागों में बांटा गया है, ईस्ट फ्लोइंग, अब चूंकि ये वेस्ट साइड है तो इसको हम वेस्ट फ्लोइंग बोलते हैं, यानी पश्चिम में बहने वाली नदियां और पूरब में बहने वाली नदियां। ये केवल भारत में नदियों का अभी केवल वर्ग विभाजन हो रहा है कि भारत में रिवर पैटर्न है किस तरह का। क्लियर? अब जब वेस्ट फ्लोइंग नदियों की बात करेंगे तो उन नदियों की बात करेंगे जैसे अरावली से आपको बहती दिखाई पड़ रही है, जैसे ये लूनी नदी दिखाई पड़ेगी, साबरमती दिखाई पड़ेगी। इसके अलावा आपको और भी बहुत सारी नदियां हैं जैसे माही हो गई, नर्मदा हो गई, ताप्ती हो गई। अगर कर्नाटका की बात करें तो शरावती हो गई, केरला की बात करें तो पेरियार हो गई। ये वे सारी नदियां होंगी जो भारत में गिरती हैं अरेबियन सी की तरफ। तो ये है प्रायद्वीपीय नदियां, बट कैसी? West flowing. इसके बाद प्रायद्वीपीय नदियों का दूसरा टाइप कौन सा है? वो है आपके जो पूर्व में गिरती है। और पूर्व में गिरने वाली नदियों की जरा एक सीरीज देख लेते हैं हम। पूर्व में गिरने वाली नदियों में कई प्रोमिनेंट नदियां आती हैं, जैसे यहां से आपको गिरती नदी दिखाई पड़ेगी महानदी, इसके बाद नासिक से निकल के आती है गोदावरी, इसके बाद त्र्यंबकेश्वर से निकलती दिखाई पड़ेगी कृष्णा, इसके बाद कावेरी। तो पेनिनसुलर में हमें इतने नदियों का डिस्कशन करना है, यानी भारत के आपके अपवाह तंत्र को आपने दो भागों में बटा देखा, और वो अपवाह तंत्र दो भागों में किस प्रकार से बढ़ता दिखाई पड़ रहा है, हिमालयन रिवर सिस्टम और पेनिनसुलर रिवर सिस्टम।
हिमालयन रिवर सिस्टम में हमें मुख्यतः तीन नदियां दिखाई पड़ रही हैं और पेनिनसुलर रिवर सिस्टम में हमें दो विभाजन दिखाई पड़ रहे हैं, वे नदियां जो पश्चिम की तरफ गिरती हैं और वे नदियां जो पूर्व की तरफ गिरती हैं। इतना क्लियर हुआ? ठीक। अब ये विभाजन हमने किया क्यों, हमें ऐसे विभाजन की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये बात समझनी बड़ी महत्वपूर्ण है। उसके पीछे है नदियों का चरित्र, और यहां पर चरित्र का मतलब कैरेक्टर नहीं, यहां पर उसके कैरेक्टरिस्टिक्स से मतलब है। जो भी हिमालयन नदियां हैं इनका सबका ओरिजिन कोई ना कोई ग्लेशियर है। ग्लेशियर यानी इन सभी सभी नदियों का कोई ना कोई उद्गम स्थल, कोई ना कोई हिमनद है। ठीक है, ये सबसे पहला फर्क। जबकि आपके पेनिनसुलर नदियों में किसी भी नदी का उद्गम स्थल कोई ग्लेशियर नहीं है। ठीक है, हिमालयन रिवर्स के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है जिसे हम बोलते हैं पेरिनियल। आप इसे हिंदी में बोलते हैं सदानीरा। क्या बोलते हैं? सदानीरा। हिमालयी नदियां आपको वर्ष भर जल से भरी दिखाई पड़ती हैं। कारण यह है कि इनको जल दो स्रोतों से प्राप्त होता है, पहला तो वर्षा और दूसरा होता है ग्लेशियर। वर्षा की मात्रा में हम कभी ना कभी बढ़ोतरी या कमी देख लेते हैं, बट ग्लेशियर से इन नदियों को कंसिस्टेंट जल मिलता है। और ग्लेशियर से जल मिलने के कारण आपके चाहे गंगा की नदी हो, चाहे ब्रह्मपुत्र नदी हो, चाहे आपके सिंध नदी हो या उनकी सहायक नदियां हो, इनमें कभी भी हम जल सूखा हुआ देखते हैं क्या? नहीं। जबकि जो दक्षिण भारत की नदियां हैं, ये आपके मालूम है ना आपको कि ये गोंडवाना प्लेट के ऊपर के इलाके हैं और यहाँ पर कोई छोटा सा जल स्रोत है, वहां से ही जल निकलता है, कोई ग्लेशियर नहीं होता, उसकी अपनी सीमाएं हैं। दक्षिण भारत की प्रमुख नदियों में या आपके पेनिनसुलर नदियों में नदियों में जल तब मिलता है जब उसकी सहायक नदियां उसको जल सौंपती हैं आपके। और दक्षिण भारत में गर्मियों में कई ऐसी नदियां होती हैं जो कि अपने प्रवाह मार्ग में पूरी तरह से गायब हो जाती हैं, सूख जाती हैं, यानी ये पेरिनियल नहीं है, ये सदानीरा नहीं है। तो ये कैसी हैं? सीजनल है, मौसमी है। वर्षा के मौसम में, सर्दी के मौसम में इन नदियों में जल आपको दिखाई पड़ेगा, जबकि गर्मी के मौसम में इन नदियों में जल नहीं दिखाई पड़ेगा। ये आपके हिमालयन रिवर्स और पेनिनसुलर रिवर्स के विभाजन का आधार था। क्लियर? अब हमें जो सबसे पहले और जो सबसे पॉपुलर टॉपिक होता है वो शुरू करना पड़ेगा। तो हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे किसकी? हिमालयन रिवर्स की। किसकी? हिमालयन रिवर सिस्टम की। हिमालयन रिवर सिस्टम में जो तीन नदियां हमें देखनी है वो कौन कौन सी हैं? इंडस, गंगा यानी गैंजेस, और तीसरी है ब्रह्मपुत्र। कौन सी है? ब्रह्मपुत्र। ये तीन मुख्य नदियां हैं जो हमें हिमालयन रिवर सिस्टम में देखनी है। अब इनमें से सबकी सबकी ट्रिब्यूटरीज देखनी है।
यहां पर एक शब्द निकल के आता है सहायक नदी। तो अगर मैं आपसे सिंपल सा पूछूं सहायक नदी क्या होती है, तो दो तरह के शब्द प्रयोग होते हैं नदियों के जल विलय को लेकर। एक होता है सहायक यानी ट्रिब्यूटरी, और दूसरा शब्द होता है डिस्ट्रीब्यूटरी। सिंपल सी बात, मैंने आपसे बोला आपके पास एक किलो सेब है, जाओ उसे ट्रिब्यूट कर दो, तब आप क्या करेंगे? और मैं आपसे बोलूंगा आपके पास एक किलो सेब है, जाके इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो, तब आप क्या करेंगे? जब बात मैं ट्रिब्यूट की करूंगा तो इसका मतलब है कि आपके पास जो कुछ भी है वो किसी एक को दे दो जाकर। और जब डिस्ट्रीब्यूट की जाती है कोई चीज तो वो कई लोगों के बीच में की जाती है, ठीक है। तो ट्रिब्यूटरी का मतलब होता है सहायक नदी और डिस्ट्रीब्यूटरी का मतलब होता है वितरक नदी। एक मैप के थ्रू हम समझ लेते हैं क्योंकि ये नदी का बेसिक चीज है, ठीक है। ये कोई नदी है, इस नदी का नाम है एक्स, ठीक। अगर कोई वाई नदी आके इसको अपना जल दे दे तो वाई नदी जो है वो एक्स नदी की सहायक नदी हो गई। क्यों? क्योंकि वाई ने अपना जल दिया। एग्जाम्पल, जैसे मान लेते हैं गंगा है और गंगा को यमुना अपनी जल दे देती है, तो यमुना गंगा की सहायक नदी हो गई। आगे बंगाल में जाके क्या होता है कि गंगा आगे बढ़ जाती है और गंगा की एक धारा हुगली नाम से बढ़ जाती है और वो नीचे बंगाल की खाड़ी में डूब जाती है। तो ये हुगली कोई अपने आप में इंडिपेंडेंट रिवर है क्या? इसी गंगा की एक शाखा है जो कि हुगली के नाम से अलग से निकल के आ रही है। इसी हुगली किनारे आपका एक प्रमुख शहर है कोलकाता, जाके आपके सौरभ गांगुली, ठीक है। तो ये जो हुगली है ये इस मुख्य गंगा के जलधारा से निकली एक नदी है, यानी गंगा ने अपना पानी किसी नदी को बांट दिया या अपना पानी कहीं बांट दिया, वितरण कर दिया। तो दैट इज वाई आपके हुगली क्या हो जाती है? वितरक नदी। तो सहायक नदी क्या होती है, वितरक नदी क्या होती है, क्लियर हुआ? ठीक। यमुना गंगा की सहायक है, हुगली गंगा की वितरक है, क्लियर। चलिए, तो अब यहां पर जब हम देखते हैं कि इंडस की सहायक, गंगा की सहायक और ब्रह्मपुत्र की सहायक, तो सवाल मोस्टली आपके सहायक नदियों से ही बनते हैं, क्योंकि सबको मुख्य नदियां याद रहती हैं, सहायक नदियां सबके सब भूल जाते हैं। क्लियर। इनमें से जो सबसे पहला चैप्टर हम शुरुआत कर सकते हैं, एटलीस्ट लेक्चर में मैप के थ्रू हम उस पर काम तो कर ही सकते हैं, वो है इंडस रिवर सिस्टम। कौन सा है? Indus river system. चलिए, रिवर्स में इतना बेसिक खत्म करने के बाद अब हम अपने किसी पहले नदी तंत्र की तरफ जो है बढ़ पाए हैं। और ये सारा का सारा मेहनत किस लिए करवाया गया भैया? ताकि अगर कभी सवाल नदियों के बजाय नदियों की जियोमॉर्फोलॉजी से आ जाए तो भी आप उस सवाल को देखकर ना तो कठिनाई महसूस करें ना कोई चैलेंजिंग महसूस करें। अब अगर मैंने बात की है इंडस रिवर सिस्टम की, तो सबसे पहले हमें ये देख लेना है कि इंडस रिवर सिस्टम में हमें कवर किसे किसे करना है। सबसे पहले हमें कवर करना है सिंध नदी को, इसके बाद हमें कवर करना है झेलम नदी को, इसके बाद हमें कवर करना होगा इसकी सहायक चेनाब नदी को, जो कि इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है। इसके बाद हमें कवर करना पड़ेगा रावी नदी को, इसके बाद ब्यास नदी को, और इसके बाद हमें कवर करना पड़ेगा सतलज को। पर क्या इंडस की इतनी सहायक नदियां हैं? इंडस रिवर सिस्टम में इन आपके पांच नदियों का जिक्र जरूर होता है। क्यों? क्योंकि ये भारत के प्रवाह क्षेत्र में बहती हैं। बट आपको मालूम है कि इंडस एक ट्रांस हिमालयन नदी है। कैसे ट्रांस हिमालयन है वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। बट ध्यान से देखिए कि आपके इंडस रिवर सिस्टम में हम उन नदियों का जिक्र भी करेंगे जो आपके ट्रांस हिमालयी क्षेत्र से इसमें मिलती हैं आकर, क्योंकि उनके बारे में भी सवाल बनते हैं। इंडस रिवर सिस्टम को समझाने के लिए मैं एक मैप क्रिएट कर रहा हूं और उस मैप के थ्रू हम समझेंगे कि इंडस का प्रवाह क्षेत्र है कहां से। ये तिब्बत का क्षेत्र आपके नेपाल में पड़ता है, और यहीं तिब्बत के पास एक बड़ी सी झील है मानसरोवर। इस मानसरोवर के पास एक ग्लेशियर है जिसे हमने बोल रखा है बोखरचू ग्लेशियर। क्या बोल रखा है? बोखरचू ग्लेशियर। बोखरचू ग्लेशियर से एक नदी आपके तिब्बत के क्षेत्र में प्रवाह करती है और जब तिब्बत में वो प्रवाह कर रही है उस दौरान उस नदी का नाम है सिंगी खंबन। इस नदी का नाम क्या है? सिंगी खंबन। आ रही बात समझ में? और सिंगी खंबन नदी जब आपके भारतीय क्षेत्र में प्रवाह करती है तो दरअसल ये नदी बहती है आपके दो माउंटेन रेंजेस के बीच से। उसे बोला गया है एल स्टैंड्स फॉर लद्दाख और जे स्टैंड्स फॉर जास्कर। तो एक सिंपल सा सबसे पहला एमसीक्यू सवाल हो गया। इंडस रिवर जो है, सिंध नदी है, उसका ओरिजिन पॉइंट क्या है? तो मानसरोवर के पास कौन सा ग्लेशियर है? बोखरचू ग्लेशियर। इंडस तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? सिंगी खम्बन के नाम से। किस नाम से? सिंगी खम्बन के नाम से। तीसरा पॉइंट, इंडस भारत में किस जगह से प्रवेश करती है? सवाल बना है इस पर भी कि इंडस भारत में किस जगह से प्रवेश करती है? तो भारत में जिस जगह से इंडस प्रवेश करती है, बड़ा इंटरेस्टिंग नाम है, वो लद्दाख में है, उसका नाम है डैमचौक। क्या नाम है? डैमचौक। अगर मैं इसको ऊपर लिख दूं तो डैमचौक ये वो जगह है जहां से सिंध भारत में प्रवेश करती है। मैं सिंध की अभी केवल आपको प्राइमरी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, क्योंकि सिंध आपके भारत के हिंदुस्तान शब्द के पीछे एक मेजर रिवर है। ऐसा बोला जाता है कि अरब के लोग सा शब्द का प्रयोग नहीं कर पाते थे, इसीलिए उन्होंने सिंध की बजाय आ, हिंद की बजाय सा शब्द का प्रयोग नहीं कर पाते, इसलिए उन्होंने सिंध की बजाय हिंद शब्द का प्रयोग किया। ये बात मुझे बड़ी रिडिकुलस लगती है, क्योंकि हम अपने देश में जो सबसे बड़े अभिनेताओं में से एक आते हैं उनको हम सलमान बोलते हैं, उनको हम हलमान नहीं बोलते, है ना। रिडिकुलस से कभी कभी तक रखे जाते हैं, बट कहानी है, सुन लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है कि इंडस रिवर सिस्टम आपके लद्दाख के क्षेत्र में कहाँ से एंटर करती है? डैम चौक से। कहाँ से एंटर करती है? डैम चौक से। डैम चौक के बाद जब ये नदी एंटर होती है लद्दाख में, तो लद्दाख में ये इस नदी का झुकाव किस रेंज की तरफ अधिक होता है? वह है लद्दाख रेंज की तरफ इस नदी का झुकाव अधिक है। और लद्दाख को पार करने के बाद जब ये काराकोरम क्षेत्र में आती है तो यहां पर एक जगह है जिसे हमने बोल रखा है गिलगिट। क्या बोल रखा है? गिलगिट। गिलगिट से इस नदी ने सेंटेक्शियल बेंड लेते हुए क्या किया है, पाकिस्तान में प्रवेश करते हुए ये नदी बाद में अपनी यात्रा समाप्त कर देती है जाके कराची के तट पर। और कराची के इस तट पर जिस जल निकाय में वो मिलती है उसे कहा जाता है अरब सागर। क्या कहा जाता है? अरब सागर। क्लियर? ध्यान से देखिए, तो ये आपके इंडस नदी का एक इनिशियल प्रवाह क्षेत्र बनाया गया है, जहां पर आपको इंडस के ओरिजिन की बात की गई है, उद्गम की बात की गई है कि वो बोखरचू से शुरुआत करती है अपनी, उसके उस क्षेत्र की बात की गई जहां से वो भारत में प्रवेश करती है, उसके उस क्षेत्र की भी बात की गई है कि किस माउंटेन रेंज की तरफ उसका ज्यादा झुकाव है, और उस क्षेत्र की भी बात की गई है कि कहां से भारत से निष्कासित हो जाती है, यानी गिलगिट क्षेत्र से। इसके बाद उस क्षेत्र की भी बात की गई है जहां पर इस नदी का मुहाना है, कराची में। क्लियर? ये आपके इंडस का एक इनिशियल मैप है। क्लियर? अब देखिए, आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने सबसे पहले जाना कि भैया नदी क्या होती है। इसके बाद हमने जाना कि भाई नदी के साथ जो जुड़े शब्द होते हैं उसका बायां तट, उसका दायां तट, ये क्या होता है। उसके अगले लेक्चर में या उसके अगले सेक्शन में हमने ये जाना कि भैया नदी कितने प्रकार की होती है, तो हमें पता चला दो प्रकार की होती है। उसके अगले सेशन में हमने हर एक प्रकार की नदी का जिक्र विथ एग्जाम्पल समझा, और इसके बाद हमने समझा कि भारत में नदियों का विभाजन किस प्रकार से किया गया। वीडियो के अंत तक आते आते हमने अपने पहले यानी इंडस रिवर सिस्टम की शुरुआत तो कर दी है, बट मैं आपको बता दूं कि ये यूपीपीएससी का आरओ का सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन है। आज इंडस रिवर सिस्टम की शुरुआत हमने कर दी है। अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पूरा का पूरा इंडस रिवर सिस्टम कवर कर चुके होंगे, इसलिए प्लीज, चूंकि रिवर सिस्टम है इसलिए इनको भी मैं वैसे ही बताऊंगा जैसे मैंने अपने सारे लेक्चर्स बताए हैं, और वो है मैप बनाकर। ठीक, यानी कबीर सिंह नाम की फिल्म मैं आपको दिखाऊंगा, कबीर सिंह नाम का नॉवेल नहीं देने वाला हूं कि आप उसको रख दो और समेट के उसको किनारे डाल दो। क्लियर? तब तक के लिए मैं आपसे फिर से एक बात दोहराऊंगा कि अंतेवासी के ऑनलाइन पोर्टल पर मेरा यानी आनंद सिंह का आपको हार्दिक अभिनंदन है कि आप हमारे वीडियोस को लगातार वॉच कर रहे हैं, वक्त दे रहे हैं। और अंतेवासी के बारे में जैसा कि पहले भी कह चुका हूं कि पीयूष मिश्रा जी का ये एक निस्वार्थ प्रयास है, जहां पर वो आपसे लगातार UPPSC RO ARO, ग्राम सेविका या अन्य परीक्षाओं के लिए लगातार वो जो है आपको सुबह से लेकर शाम तक कंटेंट प्रोवाइड करते रहते हैं। हमारे इस प्रयास को अगर आपकी तरफ से कोई सहयोग मिल सकता है तो वो ये कि इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और ना केवल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करके व्यूज़ बढ़ाकर हमें, हमारा जो मोटिव है वो है इंस्पिरेशन, वो दीजिए। अगले लेक्चर में हम इंडस रिवर सिस्टम को कवर करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।